जय हिंद बच्चों। बच्चों 20 जनवरी को जो आपका नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा होने जा रही है, उसके लिए एक इंपॉर्टेंट छिपी हुई आकृति यानी कि एम्बेडेड फिगर के कुछ क्वेश्चंस मैं कराने जा रहा हूँ, जो कि आपके एग्जाम में बच्चों हूबहू आ सकते हैं। बच्चों मैथ डिसाइडिंग फैक्टर होता है, 20 प्रश्न आते हैं, तो चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है नवोदय की, आप उसको जाकर ज़रूर देखिए, और जिसमें मैंने 25 वर्षों के आए हुए प्रश्नों को हल करके बताया हुआ है। बच्चों मैं अजय कुमार आपका स्वागत करता हूँ आपके प्यारे से चैनल nav shikshan पर। पहला क्वेश्चन आपके सामने है बच्चों। अब ये देखिए जो फिगर है वो ए है, इसको थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया गया है। अब ये आकृति कहाँ दिख रही है, ठीक है, तो अभी देखिए एक के लिए हो रहा है लेकिन ये लाइंस ज्वाइन नहीं कर रही हैं, ठीक है। इस वाले फिगर में देखें ए बना, ये लाइन भी ज्वाइन कर रहे हैं, ये लाइंस बनी है एक ही साइड वाली और ये लाइन ज्वाइन भी कर रहा है। तो ये देखिए छिपी हुई आकृति इसी में है, तो ऑप्शन नंबर बी बच्चों इसका सही है। अब क्वेश्चन नंबर टू को देखिए। क्वेश्चन नंबर टू में आपका अगर हम सीधा सीधा देखें, अगर ये लाइन आई फिर ऐसे आई फिर ये ऐसे आई, लेकिन ये वाला हमें यहाँ दिख नहीं रहा है, ये वाला हमें यहाँ दिख नहीं रहा है, तो थोड़ा सा हम एंगल चेंज करके देखें। अगर हम यहाँ से लेते हैं फिर ऐसे जाते हैं फिर ऐसे जाते हैं, तो ये सीधी लाइन हमको मिली, फिर ये सीधी, फिर ये सीधी। अब ये देखिए ये फिगर जो है पूरी तरह से थोड़ा घुमा करके, अगर घुमा करके देखा जाए तो ये पूरी तरह से बच्चों इससे मैच कर रहा है। अब इस वाले में बच्चों देखिए ये एन बना हुआ है ऐसे टेढ़ा करके एन, ठीक है, या जेड भी इसको आप मान सकते हैं। तो सेम फिगर यहाँ पर आपका बच्चों बन रहा है, इसका ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है। अब क्वेश्चन नंबर फोर में आइए। क्वेश्चन नंबर फोर में बच्चों ये जो सेम फिगर है हम देखें भाई, एक आउटर लाइन बना लें पहले, आउटर लाइन हमारी बन गई, ठीक है। फिर ये क्रॉस एक जा रहा है, हाँ ये क्रॉस जा रहा है, फिर इधर से एक डायगोनल आ रहा है, एक डायगोनल इधर को आ रहा है, एक लाइन ऐसे बनी, एक लाइन ऐसे बनी है। तो ऑप्शन नंबर बी बच्चों पूरी तरह से मैच कर रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए स्ट्रेट लाइन जा रही है, हाँ भाई स्ट्रेट लाइन गई, फिर एक डायगोनल के लिए थोड़ा सा बढ़े हम, फिर वापस गए, फिर सीधा हो गया इधर को। तो ऑप्शन नंबर डी देखिए एकदम इसका मैच करा क्वेश्चन नंबर फाइव से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये भी एम्बेडेड फिगर काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे। इसमें देखिए ये फिगर अगर हम देखें ध्यान से तो एक लाइन हम बना लें भाई ऐसे, ट्रायंगल के एक साइड से ऐसे चले जाएं, एक साइड से ऐसे चले जाएं, फिर दोनों को हम ज्वाइन कर दें। देखिए सेम फिगर हमें यहाँ मिल गई ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। अब भाई क्वेश्चन नंबर सेवन देखें। इस वाले में बच्चों अगर आप ध्यान से देखिए, ये जो ट्रायंगल यहाँ बना, ठीक है, हमने ट्रायंगल बनाया, सीधी लाइन ऊपर को गई है फिर मुड़ गई है, सीधी लाइन ऊपर को गई फिर मुड़ गई, फिर यहाँ पे एक डैश है, फिर बीच में प्लस है, ठीक है। तो पूरी तरह से ये ऑप्शन नंबर डी बच्चों मैच इसका कर रहा है। अब आइए ऑप्शन नंबर एट को देखें।
इस वाले में बच्चों एक पूरा पूरा ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, हाँ भाई पूरा पूरा ट्रायंगल बना, ठीक है। फिर एक राउंड है तो यहाँ से हमने एक राउंड ले लिया, एक बाहर से एक राउंड है, एक बाहर से एक राउंड है, सर, सर्कल का एक पार्ट बना हुआ है। तो पूरी तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी बच्चों मैच कर रहा है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन में देखें, क्वेश्चन नाइन में बच्चों यहाँ पर जो मैचिंग है ये एकदम बच्चों ये देखिए आपको ऑप्शन नंबर बी के साथ में पूरा पूरा मैच कर रहा है, पूरा पूरा मैच कर रहा है। फिर ये लाइन ऐसे गई, ये ऐसे गई, फिर ये हमने इसको मिला दिया, ठीक है। तो देखिए option number B easily match किया, बस आपको ध्यान से देखना है, आपका उत्तर बच्चों आपके सामने होगा। अब क्वेश्चन नंबर टेन का देखिए, इसमें हमें उल्टा एल बना हुआ है, तो ये देखिए साफ साफ यहाँ पर ये ऐसे बच्चों दिख रहा है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी बच्चों सही है, ठीक है। इसके बाद आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखें। इलेवन में आपका पहले ऑप्शन को अगर हम देखते हैं, ठीक है, तो ये एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, ट्रायंगल बन रहा है और फिर एक और ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। तो ये देखिए पूरी पूरी तरह से ऑप्शन नंबर ए इससे मैच कर रहा है। अब आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखें। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में ये हमें एम दिखना चाहिए, एम कहाँ बन रहा है, तो अगर आप ध्यान से देखते हैं हर एक जगह एम बन रहा है, हर एक जगह एम बन रहा है। कोने में अगर आप देखेंगे हर एक जगह बन रहा है, बाकी जगह नहीं बन रहा है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बच्चों सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आइए। <clears throat> क्वेश्चन थर्टीन में भी बच्चों आपका <clears throat> ये ऑप्शन नंबर ए में जो एक्स बनाया गया है ये लगभग हर एक में ये बच्चों बन रहा है, आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर ए में इसका आंसर है, ठीक है। Question number fourteen, question number fourteen में बच्चों ये देखिए सर्किल है बीच में, ऊपर लाइन गई, नीचे लाइन गई, एक डैश अपने आप से इसमें हिडन है, तो ऑप्शन नंबर ए बच्चों इसका फोर्टीन का सही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर फिफ्टीन आइए, फिफ्टीन में बच्चों आपका एक सर्किल है, तो हमने सर्किल बनाया, दो लाइन्स आई और यहाँ पर एक ट्रायंगल है, ठीक है। तो पूरी तरह से ये ऑप्शन नंबर ए फिफ्टीन का भी बच्चों सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखें। क्वेश्चन सिक्सटीन में बच्चों इसमें एक सेमी सर्किल है, सेमी सर्किल पूरा पूरा हो गया, एक सर्किल अंदर भी है और एक लाइन ऐसे आई हुई है, तो इस तरह से पूरा पूरा ये जो है सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। बाकी में अगर आप देखेंगे कोई ना कोई फिगर एक बच्चों नहीं रहेगा, ठीक है। सिक्सटीन का आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही है, ठीक है। यहाँ देखिए लाइन बनी हुई लेकिन ये लंबी नहीं है, ये लंबी नहीं है, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन में बच्चों ये एक्स बना होना चाहिए, तो क्रॉस केवल देखिए ऑप्शन नंबर सी में बच्चों यहाँ कर रहा है, ठीक है। तो सेवनटीन का ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही है, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन नंबर एटीन को देखें। क्वेश्चन एटीन जो है बच्चों एक ट्रायंगल होना चाहिए, हाँ भाई एक ट्रायंगल है, ठीक है, और एक लाइन आनी चाहिए, हाँ एक लाइन है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बच्चों 18 का एकदम सही है। क्वेश्चन नंबर 19, 19 में बच्चों आपका ये ई बन के आना चाहिए, तो अगर हम ध्यान से देखें थोड़ी लंबी लाइन से इसकी दोनों को मिला दिया, फिर ये बीच में ये देखिए पूरी तरह से ये फिगर जो है 19 वाला ऑप्शन नंबर बी के साथ बच्चों मैच कर रहा है, बाकी में ये मैच नहीं करेगा, ठीक है। फिर आइए क्वेश्चन नंबर 20 को देखें। क्वेश्चन 20 में बच्चों ये आपका आ, ये पूरा पूरा फिगर है, हिडन है, ठीक है, ये देखिए पूरा इसी तरह से कंटिन्यूड हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी 20 का बच्चों सही है। तो एक कुछ क्वेश्चंस और कर लेते हैं, आ, पांच क्वेश्चंस और हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है काफ़ी। क्वेश्चन नंबर 21 देखें। क्वेश्चन 21 है जो बच्चों ये स्वास्तिक है, पूरा पूरा ये देखिए यहाँ पर एकदम मैच कर रहा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका 21 का सही है। क्वेश्चन नंबर 22 में आइए। क्वेश्चन 22 के ऑप्शन नंबर अगर हम ये सर्कल बेशक बना है, बस इसको ध्यान से देखिए, ये देखिए पूरी तरह से आ गया कि नहीं आ गया, तो इसका बच्चों 22 का ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही है। क्वेश्चन नंबर 23, 23 में बच्चों ये ट्रायंगल एक यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, तो राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, बस ये नीचे को लाइन हमने कर दिया, तो 23 का ऑप्शन नंबर बी बच्चों एकदम मैच कर रहा है, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन नंबर 24 को देखें। क्वेश्चन 24 में बच्चों आपका ये एक ओवल शेप है, ठीक है, और ये सीधी लाइन आ गई है, तो देखिए 24 का ऑप्शन नंबर सी एकदम बच्चों सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 बच्चों एक रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर इस तरह के वीडियोस चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, तो एक एक पार्ट के 25 25 50 50 प्रश्नों को मैं हल करा दूंगा, ठीक है। और मैथ्स में कौन सा टॉपिक आपको जानना है ये कमेंट सेक्शन में अगर आप लिखते हैं तो उस मैथ्स के उस पार्टिकुलर टॉपिक के सभी प्रश्नों को मैं बता दूंगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 25 ये आज का बच्चों लास्ट क्वेश्चन है, तो इसमें देखिए ये फिगर यहाँ पे इस तरह से ये छिपा हुआ है पूरी पूरी तरह से, तो 25 का यहाँ ऑप्शन नंबर बी बच्चों जो है वो सही है, ठीक है बच्चों। ये वीडियो आज का था। Thank you, thank you very much.